असलाम लेकूम क्या हल चाल है आप सब के उमीद है कि आप सब लोग ठीक होंगे आज हम लोग जा रहे हैं ग्रोसरी करने और मैंने का आपको स्टोर्स दिखाती हूँ यहां के ग्रोसरी स्टोर्स यह चर्च है यह एक बड़ा खुबसूरत सा चर्च है तो बस हम लोग आज निकले थे मौसम अच्छा था तो हमने सच चलो ग्रोसरी कराते हैं बेबी को भी साथ ले लिया था यह दिखें यह घर चेक करें आप कितने खुबसूरत घर है रास्ते में मैंने सच चलो रास्ते का भी व्यू ले ले लेते हैं अब हम लोग में रोड पे पहुंच चुके हैं और थोड़ी देर में हम लोग इन्शाला तला ग्रोसरी स्टोर पहुंच जाएंगे और फिर हम ग्रोसरी स्टोर घूमेंगे झाल और जी ये हम माशाला से ग्रोसरी स्टोर पे खायर खरियत से पहुंच गे हैं अब हम लोग ग्रोसरी करेंगे और मैं आपको दिखाऊंगी वो भी मैं आपके साथ शेयर करूंगी बस अगर कोई प्रॉब्लम ना हो क्योंकि बास दफ़ा होता है ना लोगों को लोग आ जाते ह ना बीच में कैप्चर हो जाते हैं तो फिर अच्छा नहीं लगता ना मुनासिब नहीं लगता कहते तो कुछ नहीं है वो लेकिन बस खुद को अच्छा नहीं लगता सबसे पहले हमने मास्क पहन लिए और अब हम लोग हैं सैनिटाइज करके अब हम लोग अंदर आ चुके हैं और यहां पर यह देखिए जी कितनी जबरतस सबजी लगी हुई है यह देखें यह फ्रेश बिलकुल फ्रेश सबजी हैं और सारी ग्रोसरी यह देखें कितनी फ्रेश है अच्छा जी हमने जो जो चीजें हमने लेनी हैं वो हम साथ साथ ले रहे हैं टोमाटर कितने अच्छे लगे हैं यहां पर केले इस तरह से मिलते हैं कच्छे ही होते हैं तो फिर हम जब घर में ले आते हैं तो फिर तियार हो जाते हैं थोड़े दिनों में तो यह देखें जी प्रेड है सब कुछ ही अवेलिबल है जो जो चीज हमें चाहिए वो हम लोग ले लेंगे जो चीज नहीं चाहिए लेकिन आपको वैसे साथ में व्यू दे रही हूं तो बस यह देखें पंडेमिक की वज़ा से काफी ज़्यादा महंगाई भी हो चुकी है लेकिन जाहर सी बात है सर्वाइव करने के लिए आपको ज नहां पर किस कदर महनत करनी पड़ती है यह कुकीज जो हैं यह तो मैं जरूर लूँगी क्योंके यह मुझे बहुत पसंद है और मेरी बेटी को भी बहुत पसंद है माशाला से तो यह तो जरूर लिए जाएंगे यह चॉकलेट्स लगी हैं चॉकलेट्स मैं नहीं तो इत्ती ज्यादा फिर किसने खानी है यह गम्ज है और भी यह देखें सारी ग्रॉसरी है यह देखें जी यहां पर सारी फ्रोजन चीज़ें यह देखें यह दूद है यह फ्रोजन वेजीज हैं यह हमने लेनी नहीं है वैसी मैं आपको दिखा रही हूँ यहां पर आ जाते हैं यह कैंज में जितनी भी चीज़ें यह दाले मगएरा हैं यह देखें यह कीमतों का आइडिया तो आप लोगों को इतना नहीं लगेगा मुस्टली लोगों को लग भी जाएगा तो काफी जाता है आटा है चावल है इस किसम के सब चीज़ें यह देखें जी यह सब यह चावल है हर तरहां का चावल है यह देखें चोटे बैग्स भी हैं बड़े बैग्स भी हैं हर तरहां के साइज में चावल अवेलिबल है और यह आटा हम लोग इस्तमाल करते हैं बहुत अच् ये देखें जी ये है राइस पेरी राइस ये ब्लैक से कलर में हैं और ये मल्टी कलर में राइस हैं मैंने सुचा आप लोगों को ये भी दिखाती हूं कि ये देखें और ये बहुत अच्छे होते हैं मैंने कभी ट्राइ नहीं किये लेकिन इंशाला कोशिश करेंगे कि ट्रा चोटे चोटे से भी बैग्स बढ़े हैं जिसको जितना भी चाहिए होता है वह यहां पर ले लेता है अवेलेबल होते हैं हर चीज तो यह देखिए तो बस फिर हमने उसके बाद हमने ग्रूसरी कर ली है और अब हम लोग जा रहे हैं घर को वापिस अमीद है कि आपको मेरी वीडियो जरूर पसंद आएगी मेरे चैनल को सबस्क्राइब कीजिए वीडियो लाइक कीजिए शेयर कीजिए और अपना बहुत सारा ख्याल रखिए अलाफिस